नमस्कार सलाम नुश्कलिक में आपका स्वागत है मैं हूं मुकुलसरल मेरे साथ है मेरे साथ ही सत्यमतिवारी हम आज आप से फिल्म आर्टिकल 15 पर बात करेंगे जी नहीं हम आपको हम आपको इसकी कहानी नहीं सुनाएंगे हम इसके समाजिक परिपेक्ष की बात करेंगे इसका राजनितिक महत्र समझने के कोशिश करेंगे तो क्या इसमें खोबिया हैं क्या खामिया हैं क्या इसके मैसेज हैं हम इसी पर बात करेंगे सत्यम आपने फिल्म देखी मैंने भी ये फिल्म देखी मुझे फिल्म अच्छी लगी आपको फिल्म अच्छी नहीं लगी इसी तरह कि बहुत से वर्जन आ रहे हैं इस फिल्म की समिक्षाएं आ रहे हैं बलबल लिख लिख रहे हैं कुछ तो अतिरेक भी हैं कि कुछ बिल्क कि इसमें हर चीज को हम बस छूके वापस भागे हैं तो हमने किसी भी चीज को फिल्म में फिल्म ने किसी भी चीज को एकदम ही टार्गेट करते हुए बात नहीं कही है और इसकी जो सबसे बड़ी मुझे दिक्कत यह लग रही है कि यह जो एक सेवियर कॉंपलेक्स है चारो तरफ घूमता हुआ जैसे अनववसिना की पिछली फिल्म मुल्क में भी यही था कि एक बाहरी आदमी आएगा और वो जो है उस पर्टिकुलर जात या पर्टिकुलर धर्म के लोगों को वह आके वही बचा सकता है नहीं तो उसके लावा को छोड़ नहीं सकता जैसे इस फ मतलब उसने एक सेवियर की तरह काम किया है इस फिल्म को लेकर जो सबसे बड़ी आपत्ती है सबसे बड़ा सवाल या कोईशन जो चल रहा है लोगों के बीच में वो यही है कि इसका हीरो एक ब्राम्मन क्यों है है ना मेरी छोटी बिटिया ने मुझसे सवाल किया कि पापा इसका विलेन कौन है तो मैंने कहा कि इसका विलेन जो है ब्राम्मन वादी वेवस्था है और इसका हीरो भी तरफागन ब्राम्मन है तो ब्राम्मन वादी वेवस्था के खिलाफ एक ब्राम्मन का ही संगर्ष जो भी है जो इस तरह से दिखाए गया तो आपको ऐसा क्यों ल हीरो की ज़रूरत ही क्यों है तो यह बात निकल के आति है कि ऐसे लोग चाहिए है कि एसे नहीं है लेकिन दरसल आयान एक हीरो है अभी जब हमने बात कर दिगित ब्रामन एक हीरो है मतलब आयान है तode film ने अपने आपकों कि अंट जो मैं ने आपको किया एहां पहरा पे सुरूमें और उसके बाद-पूरी फ्ल्म जो है आप इसमें ये हम गवारे करने की हीरो हीरो क्मड ब्रामण तो हीरो है लिग तो पर जो पूरी फिल्म जहां ये बात आई ये बात तो इस बात को जो निर्देशक है इस फिल्म के डारेक्टर अनुभव सिन्ह उन्होंने भी महसुस किया एक सत्यागरा में एक इंटर्वी उनका आया जिसमें उन्होंने बताया कि इस विशय को लेकर कि इस फिल्म का हेरो ब् स्बाइट को ही सेवियर या मसीहा के तौर पर क्यों दिखाया जाता है तो अनुभव शिन्ह का जो कहना है warm לה सीन्ह काका एक कैना था कि हम निस पर बात की और मैंने यह कहा कि हमेशा हाहम्य आगल मसीह नहीं होता पर लेकिन हमेशा ह्थी पानाHHH नहीं होता हैं पर लेकिन हमे सामाजिक्सन रचना के हिसाब से दोनों पर टॉप पर है यानि उसके पास पूरा रास्ता है पूरी सुविधा है कि वो किधर भी चला जाए लेकिन उसने सही रास्ता चुना तो वो इसे इस तरह से जश्टिफाई करने ही कोशिश करें आप उनकी बात को या उनके वक्त अब अनुभव सिना की अगर बात करें तो मुझको यह लगता है कि उनकी फिल्मों में जो पूरी फिल्म को दिखाना है क्योंकि एक मेजर जो फिल्म देखने वाला बॉलिवूड मेंस्ट्रीम सिनेमा देखने ऐसी फिल्में देखने वाला कौन कौन सी क्लास है वो एक अर्बन पढ़ी लिखी जो जञता है अब कोई जो जिन पर वे फिल्म आई गयी है वो तो फिल्म देहेंगे नहीं जादात तादात के लोग नोकी दिन में आफिस जाते हैं शाम को बैटके फिल्म देख्थे आप दोस्तों के साथ गप्शब करते हैं तो उनके लिए अनुभव सिन हिंदू-मुस्लमान वाला और उसमें ये अलग है कि जिसने बचाया उस परिवार को मुस्लिम परिवार को उनकी हिंदू- बहू थी है ना जवाब बाहरी कर फिर भी उन्हों ने इस सवाल को इससे मुटभेड की कि वे लोग उन लोग और इसमें भी सवाल पर उससे मुटभे ने सबसे जाती के भीतर जाती का दिखाया है यह सबसे возмल को सब्सेक्वत कर रहा है जो जाती विजए से खुद उत्पीड होने की वह यह ना उन लोग के बहुत करीब दिखाने के लिए आपने को ऐसा क्लिदी यह के 'll हम अपने को दिखाने को हम आपके साथ हैं तो वो कि ये लोग ऐसे ही है ये लोग इनका तो ऐसे ही है तो लोग चले जाते हैं भाग जाते हैं लौट आते हैं इनका छुआ नहीं खाते हैं इनका हम इनके पास नहीं बैठते परचाई से भी बसते हैं तो वो जो एक पूरा का वह ऊसने सवाल जवाब सes Тपर जानना ने जानना जाना तो यह को यह तुम्त कौन सब्सक्राइन है जो आयान है कि मैं ब्राह्मन हूं और जो विलेंग है जो खनाक जिसों रे पर घर आज जो यह मैं मतलब वो भी ब्रहाय मन थे और यह में आप भी जो तो वह प्लास जो पूरा कोचक्र रहेए वर्गी से के इस तरह का उस पर प्रहार करने के कोशिश की इस से तुछ एक करदार है निशाद जो एक दलित करेक्टर है और प्रतिरोध की आवाज है एक तरसे उसमें यह तो आपने सही कहा शुरू में कि वो हर चीज को छूते वे चले हैं उन्होंने इस व्यक्ति में इस निशाद में रोहिद वेमूला भी दिखाने की कोशिश की इसमें उन्हों को बनना चाहता था फिर मैंने सीक्टिस्ट का राइट्र मैंने सुचा में साइंस का राइटर बन जाओं लेकिन जिस्ट जाती हैं पैदा हूँ वही है कितना बड़ा तो यहां वह रोहिद वेमूला की उस पत्र की बात कर रहे हैं जो आखरी खत थे उनका और जब वह तकर अगर हम इस बात को सोचें, बहुत लोग कहवी रहे हैं कि क्या इसका हीरो या इस करदार को और डवलब निशाद को करना था, क्या इस फिल्म का हीरो निशाद होना चाहिए था? निशाद को हीरो नहीं होना चाहिए था लेकिन निशाद का करेक्टर है उसको या निशाद का करेक्टर एक दलित नेता के तौर पे है लेकिन निशाद के हम लोग कह रहे हैं कि निशाद और सायानी कुप्तर गौरा करेक्टर है वो इसमें बहुत ज्यादा अच्छे हैं जान कनवर्सेशन भी अगर आप देखें तो बहुत ही बेसिक सी है कि जब उनसे एक बार मिलने आता है वो कहता है कि हमारे लोग पुलिस वाले काम पे नहीं है पुलिस वालों काम पे जाने दो कहता है ठीक है जाने देगी तो वह बहुत ही और उसके अलावा जो वाटसेप मैसेज की तरह उसके चलते हैं लेकिन फिर हम यह हमने हटा दिया कि निशाद पर फोकस निशाद पर फोकस नहीं था लेकिन वो पूरी जो दलित अपीड़न है उसको हम वहां पर यह फिल्म जो है उसको वहां पर ले जाके दिखा सकती थी कि अगर हम जब हम एक आयुश्मान खुर बहुत मेधावी चाहतर था उसके अगर 90 नमबर आए तो कहा थे कि पेपर जो है कुछ और है यह ऐसा वैसा है लेकिन हमने उसके बाद फिर उसके और जो कॉंप्लेक्सिटीज है उसकी डलित होने के तोर पे जो उसकी दिक्कते हैं वह सकती है या उसकी जो उसका जो प्रतिरोध आगे बढ़ा है वह कितना आगे बढ़ा है कहां तक हम ने तो उसको बस थोड़ा सा दिखाया सब चीजे तोर पर रेफरेंस के तौर पर हैं तो सारा करें कि उस पर केस हुआ उस ने फिर यह का पिर हो कहता है कि नहीं मैं मैं रिलीगल है तो इलीगल करूंगा अप रोक सकते तो रोक लीजिए मेरा सब्स्पेंशन ओडर रुका हुआ है मैं वह साइन कर दूँगा तुम डायर कर दो कम उस पर पूरा हम फोकस कर रहें लेकिन जब हम दलित उस पीडन की बात करते हुए फिल्म बना रहे हैं कास पे बात करते हुए फिल्म बना रहे हैं पर वैसे उन्होंने कई जगे बड़े चुपते हुए चाहे वो आत्मन्थन चल रहा है उन्होंने देखिए वहां उन्होंने इमानदारी बरती है जिसे वो एक जग मौत नहीं हत्याएं हैं एक तो वो दूसरा यह कि ये भी एक शाहदत एक तरह की और इस पर सच्चता के भी सिपाही हैं अगर आप आप मानते हैं कि सच्चता का कुछ तो लेकिन इन्हें वो संबाहन नहीं और ना इस मौत को रोके जाने के लिए पर जैसे एक जगे वो आयान बदन गटर में उतरना पड़ता है आप ये चीजें देख रहे हैं मुकल जी पर ये चीजें ये कुछ सवाल और ये कचोटने वाले कुछ चुबने वाले वह जो सब के भीतर चल रहे हैं और उस बात को बड़ी मांदार से सच्चाई से उनों रखा लेकिन ये वहीं पर कमजो है कि मैं अपर क्लास का हूँ इस वेवस्था में तो मेरे जैसे लोगों को लगा कि हाँ वह अगर जो सुवर्ताल में उतर गया एक ब्रामवन वह सारी जाती है इंसा खत्म होगी लेकि ऐसा तो नहीं है मुझको तो ऐसा लग रहा है कि फिल्म जो है वह ब्रामवनों को खु अभी-कभी बाहर दिखने वाली वैलेंस के पीछे एक ऐसा वैलेंस होता है जिसके बारे में कोई बात नहीं करता वह हमारी सब्धत का हिस्सा बन जाता है उसे हम हिंसा नहीं कहते समाजिक व्यवस्था कहते हैं तो समाजिक व्यवस्था पर एक उस इस तर पर खड़ावा इस फिल्म को एक समस्य को छूते भी निकल गई जैसे आपने कहा भी ब्राह्मन को ही संतुष्ट कर गई यह ना चरम सब्धार पर मैं एक बात कहूं कि ऐसे क्या हम जो भी अपरकाष्ट का है या जो भी ब्राह्मन क्योंकि हम यह खुद इस बात के हामी हैं हम खुद इस बात के मानने वाले हैं कि ब्राह्मन वाद और ब्राह्मन अलग अलग दो चीज़े हैं हम यह मानते हैं कि ब्राह्मन वाद एक व्यवस्था जो है जो तो जब हम इसे अलग-अलग मानते हैं तो हम उस काश्ट से या उस जगह से आने वाले व्यक्ति के हर एप्रोच को हर एफर्ड को मतलब उसके काम को उसे शक्की निगाह से क्यों देखें हम उसे क्यों थोड़ा इमानारी से नहीं देख सकते कि वह भी उसी उससे हिस्सा बनके उसी तरह सोच सकता है उसी तरह काम कर सकता है वह फिल्म के मतलब बागी चीज़ें तो हटा के भी सामाजी परिपेक्ष में भी यह सवाल बार बार उठता है कि चाहे वह राइनिती में प्रतिनित्व का सवाल हो है ना तो वहां भी चाहे वह हिंदू-मुस्लमान का सवाल हो भूल्प प्रेलों कि और सकते हैं आप जिगनेश को या तमाम तरह के और भी पाडिज है लेफ्ट या जिसे कनहिया को लेकर विवाद उठे कि वह महा वह वह बेगुसराय पॉस्थे उससे भूमियार खोशित कर दिया गया है ना और उसे एक अचानक शाहब बदीन एक मुस्लिमों के चेहरे हो जाते हैं तो क्या हम इस तरह जातीों से उससे इस तरह से नाप सकते हैं कि वो परतिरोत की आवाजे हैं चाहिए वो किसी वर्ग से आ रहे हम पूरा उसी तरह जगे और समान दे सकते हैं रिमानदारी उसकी समझ सकते हैं तो मुझको फिल्म के तौर पे तो मुझको ये लग रहा है कि ठीक है एक किरदार को हम ये उसको शक की निगासे हम नहीं देख सकते हैं लेकिन वो तब दिक्कत तब पेश आये लगती है जब उसके अलावा बाकी सारे जो किरदार हैं चाहे निशाद है या चाहे वो गौरा है या चाहे वो बत्तियों के माताब्तियों के जे दोनों बाप हैं तो हम उनको नके किरदार को कितना दिखा रहे हैं और हम कितना इसके अश्म शीज कर दार भी नहीं आ पाया सब चीज़ए थोड़े धूंदलके में चले देख़ु दिनल की तरह ऐसा नहीं है वो भी समझ रहा है वो भी बन रहा है लगातार वो अपनी जो दोस्त है शेर की एक्टिविस्ट है उससे लगातार चर्चा कर रहा है वहाँ जो सवाल उठ रहे हैं वहाँ जो उसके सामने अचानक ऐसी चीज़े आ है प्रस्थितियां वह डिसक्स कर रहा है और वो उसे एक रास्ता भी दिखा रही है और इसके बारे में मेरा यह है कि जैसे वह पूचता है कि यह कह रहे हैं कि अगर सब बराबर होंगे ते फिर राजा कौन होगा तो इसका हल वो देती है कि लेकिन हमें राजा की जरूत ही क् तो वो बन रहा है जिसे हम कहें कि या एक पुरुष के तोर पर भी एक या जब बन रहा है एक कोई व्यक्ति तो उसे हम क्या हमेशा शक्की निगाथ से देखेंगे ये मुझको ये लग रहा है आयान का जो किरदार जैसे आप कह रहे हैं कि वो बन रहा है और वो सारी चीजें जानना चाह रहा है ये वो ये आउटसाइड परस्पेक्टिक की बात यहां से आती है कि एक जो बड़ा तपका है उसको लगा कि ये तो मेरे जैसा है मुझको भी जानना है इसको भी जानना है लेकिन फिर वह है उसको इस्तेमाल किया गया है हमारी जो अर्बन लोग हैं उनको उनके लिए उसको इस्तेमाल किया गया है कि उसको बात बतानी है डिरेक्टर को वो इस किरदार के माध्यम से बताए तो क्या जो जो जाती है विवस् कहता है कि लग रहा है कि मास पे आ गया हूँ और कंट्री साइड इंडिया सो ब्यूटिफुल तो यह सारी चीज़े कह रहा है तो उसको अब फिर इसमें भी एक यह भी दिक्कत है कि आई पीएस आफिसर है वो तो क्या उसका सिस्टेम पता नहीं होगा बेशक पता होगा पर यहां भी पढ़ाई की पर यूरोप में वो गया और यूरोप से लोटा है तो कुछ चीज़े उसके लेकिन मैं यह कह रहा हूं कि उसको हो सकता है यह ना लगता होगी अभी भी मेला उठाते हैं लोग गाउं में पर ऐसा उसने नहीं का वो उस वेवस्ता का थिंसा की भी ब लिकिन की यह भी पोशता है कƯ आपको तो हिंदी भी बहुत पसंदे आपको इस देश से बहुत प्यार भी पर बापस आ रहां कि यह लोगों के लिए बहुत ज्यादा वह कि जिन को वहीं होता है ना कि हम पता है लोगों को ज्यादा तो लोगों को पता है कि ऐसा भी अभी होता उन लोगों ゃónी के लिए बैलेणस करते हो है देखिए ब्राह्मन हैं और उसको उसने कुछ साल तक तो पहले वाकिए में कुछ खो गई थी चीज़े पर मैं देख रहा हूं कुछ एक साल में जिस तरह से दलित उभार और पुरा अंदुलन हुआ है दलत अदलित अंदुलन यह सफाई करमचारी अंदुलन यह तो उस यह गटर वाला मैला पर्था वाला जिसमें क कुछ इसी प्रतिरोधी ताकतों कोई वज़े से हस्तक शेप की वज़े से उन्हें वह जगह देनी पड़ती है दिखाना पड़ता है कि कहां कितने लोगों की मौत हो गई तो यह तो आप लोग समझ रहे हैं कि यह सब चीजे अब उनके आसपास घट रही हैं फिर भी वह उ मुझको लगता है कि खाली चलेगे उसने सिर्फ संतुष्ट किया उन लोगों को जिनको यह महसूस हुआ कि नहीं वही जैसे आपने कहा कि यह ब्रामण को हम हमेशा वह नहीं कर सकते हैं और मैं आपको बता दूँ ब्रामण अगर हीरो तो जो मैंने का ब्रामणवादी कि यह कितना वारी कि मुझे बहुत वह लगा कि वह व्यक्ति जिससे मासूं बच्ची के साथ रेप किया हथ्यारों साथ वो शामिल था वो व्यक्ति जानवर के प्रति कितना उसे कुटे के प्रति कैसा वो दिखाया है कि वो उन्हें बिस्किट खिला रहा है वो डॉक्टर के पास ले गया है कि पता नहीं कि बीमार हो गई है मतलब यह देखिए उस यह जो एक उसको चोट की है उस बात के पर वो हम एक व्यक्ति के हत्या कर देते हैं एक आदमी को माट डालते हैं और हम कहते हैं कि हम बड़े कोई धर्म के रखशक हैं हम गाये के रखशक हैं मतलब सब चीजों मुझे लगता है थोड़ा-थोड़ा सा छूकर तो निकली है पर उसने सब कुछ दिखाने के कोशिश इसमें साघ्डर करने प tennis और सरे लों करण कि क्या अब यह सकता है अवे आशलिम की तरह नियुक्त को मैं वैंए कि पतुता की इसा आखिरे दिन वैफ पाहलु और अंत में आके वो ठीक सा ठीक था हैपी एंडिंग हो गई जब पर्टिकुरली आर्टिकल 15 की बात कर रहे हैं फिल्म का नाम है आर्टिकल 15 तो आप उस पर अगर बात कर रहे हैं तो मुझको लगता है कि आपको बारीकियों में जाके बहुत ज्यादा बारीकियों में आप शायद ना जाएं लेकिन आप उसके बाद भी सिर्फ चीजों को च्छू के ना निकलिए और आपको वह फोकस देखना पड़ेगा सिर्फ बैलेंस बनाने के लिए फिल्म ना बने क्योंकि इसी इसी कास्ट चाहूंगा कि आर्टिकल 15 पर आपने बात लाकर रोकी और आर्ट किसे जान पाएं होंगे है ना तो वही जो सब चीजों को चू रही है फिल्म तो हमें आर्टिकल 15 भी पढ़ना चाहिए जो बताता है कि किस तरह से कोई भी भेदभाव हमारे समिधान में अलाओ नहीं है और तो हम यह चाहते हैं कि एक बार हम थोड़ सा आर्टिकल 15 के बार ना में से किसी का दहर पर कोई भी विभेदिया नि अंतर नहीं करेगा क्या इसके चार उबबन है कोई नाग्रिक केवल धर्म मोलवथ जाती लिंग जन्म स्थान या इन में से किसी के आधार पर उसे रोकानी जा सकता है। स्थान इसके किसी सम्मद्र में इसके उपवोग के समद्र में हो करने की आजादिश दी गई इसका एक और चौथा भाग है इस अनुछेत कि राज्ये को समाजिक और शेख्षिक द्रश्टी से पिशड़ हुए नागरिकों के किनी वर्गों की उन्नती के लिए यह अनुसुचित जातियों और अनुसुचित जन जातियों के लिए कोई विशेश उबंद करने से निवारित नहीं करेगी यानि नहीं रोकेगी इसके अलावा आप जानते होंगे कि आर्टिकल 15 के अलावा आर्टिकल 16 भी है जो समता का दिकार देता है आर्टिकल 17 भी है जो छुआ छूत इन सब को रोकता है उसको दंडनी अपराद बताता है आर्टिकल 19 है जो अभिवक्ति की सुतनतरता जो खासतोर से इंप्रेस वाले जिसकी बात करते हैं अभिवक्ति की सुतनतरता उसकी बात करता है देश में कहीं भी आने जानी के आजादी देता है और आर्टिकल 21 यानि 21 ये बहुत महत्पून है ये जीवन का दिकार देता है और पूरी मानवियक गरिमा के साथ जीने का दिकार देता है और इसमें सब श लेकिन हमें हमें अपने समयधान की प्रस्थावना जरूर पढ़नी चाहिए वो बहुत महत पूर है तो हम चाहते हैं कि इस बाचितには समाव्त करते हैं हम इस प्रस्थावना को गहरें लोग भारत को एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन समाजवादी पंथ निर्पेक्ष लोकतांतर गणराज बनाने के लिए तथा उसके समस्त नागरिकों को सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याए विचार, अभिव्यक्ती, विश्वास, धर्म और उपासना की स्वतंदरता, प्रतिष्ठा और अफसर की समता प्राप्त कराने के लिए तथा उन सब में व्यक्ती की गरीमा और राष्ट की एकता और अखंडता सुनश्चित कराने वाली बंधुता बढ़ाने के लिए द्रण संकल्प होकर अपनी समिधान सभावें आज तारीक 26 नवंबर उननिस सो उलन साच इसवी के एतत द्वारा इस समिधान को अंगिकरत, अधिनियमित और आत्मारपित करते हैं तो ये भारत के समिधान के प्रस्तावना हम लोग अगर पढ़ेंगे तो हम ये समझेंगे कि ये भारत हम लोग, हम लोग की बात करती है, हम भारत के लोग, ना की हिंदू, ना की मुस्लमान, ना की सिक, ना की इसाई, ना की ब्रामन, ना की दलित, ना की बनिया, ना ठाकु ठीके तो यहीं पर हम अपनी बात समाप्त करते हैं आप भी इस प्रस्तानों को बार बार पढ़िए दोराइए और सोचिए धन्यवाद